कैसे हैं आप सब लोग पाई होग के ठीक होंगे गाइस देखिए आज मैं बनाने जा रहे हूं कच्छे केले के पकोड़े जो खाने में बहुत ही डिलीशियस लगते हैं और पनीर के जैसा बिल्कुल इन में टेस्ट आता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं ज्यादा बात ना कर तो मैं इन केलों के ऊपर का जो यह छिलका है इसको मैं उतार लूँगी एक देखे जैसे मैं उतार रहे हूं ऐसी आप इनका छिलका उतार लीजेगा तो लीजे जाइस ये मैंने छिल यह है केले तो ये मैंने पानी में डाल दिये हैं क्योंकि अगर इनको पानी में नहीं डालती तो जो केले है वो काले पड़ जातें तो आप भी इनको छील कर नमक के पानी में इनको कुछ देर के लिए डाल दीजेगा, जब तक आपकी दूसरी प्रप्रेशन होती है, तो चलिए मैं कर लेती हूँ, अपनी दूसरी प्रप्रेशन, एक मैं ले रही हूं बाउल, इसमें मैं एड कर रही हूं बेसन, धाई स्कू मैं ले रही हूं मिर्ची पाउडर, फाफ टेबल स्कून मैने लिया है लदी पाउडर, ओर तो टी इसमें के रही हूं, चावल का आटा, नमक ले रही हूं, अबस आप इसको मिक्स कर लिजेजए, और इसमें मैं एड कर रही हूं पानी, पाणी आप थोड़ा दोड़ा कर् तो लीजी घाइस मेरा बैटर हो पहरा तयार देखिए इसमें जो लम्स थे वह नहीं रहने चाहिए शूंहाट कि इस तरीके प्टी करें है मैं ने देखिए मेरे जो केले हैं वह अभी भी ऐसे हैं विलकुल भी काले नहीं पड़े है यह देखेगा इसमें मैंने नमक एड़ किया है पानी में और इनको डिप करके रख दिया है तो यह तो प्रप्रेशन मेरी हो गई है तो चलिए आगे की प्रप्रेशन में बता देती हूँ तो लीजिये मैंने एक लेली है कड़ाई तो इसमें मैं एड़ करूंगी ओईल थोड़ा ज्यादा एड़ कीजे आपको और चीज बता देती हूँ तो इसको कट भी कर सकते हैं गोल गोल पीस में आप कट कर सकते हैं तो गाइस देखे ओल मेरा हो चुका है गरम तो एक बार इसको ऐसे कर लिदे तो लीजे गाइस बिल्कुल पकोड़े मेरे तयार हो गए है बनके अब मैं निकाल लेती हुए एक प्लेट में तो लीजे गाइस मेरे केले के पकोड़े तयार हो गए है बिल्कुल तो यह खाने के लिए एकदम रेड़ी है तो एक बारा कमेंड करके जरूर बताईएगा कि मेरे कच्छे केले के पकोड़े आपको कैसे लगे तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ तोड़के देखिए देखिए अंदर से बिल्कुल ये पक चुके है ये देखिए बिल्कुल पक चुके है अंदर से अगर आपको मेरे केले की रहसी भी अच्छी लगी तो कमेंट करके जरूर बताईएगा चैनल को सब्सक्राइब कीचे का चलिए मिलती हूं में नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई